नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज लेकर आए हैं कंबल साफ़ करने का बिल्कुल आसान सा तरीका, वो भी बिना पानी में धुले और बिना धूप में सुखाए आप कंबल को कैसे साफ़ कर सकते हैं सिर्फ एक कुकर की मदद से। तो अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी यूजफुल लगे तो एक लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ले लेनी है एक कटोरी, उसमें ले लेना है दो से तीन चम्मच आपको मीठा सोडा और ले लेना है कोई भी खुशबूदार टेलकम पाउडर। तो ये दोनों चीज़ों को आपको इस तरीके से डाल के और अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने बना के तैयार कर लिया है। अगर आपका कंबल बड़ा है और ज़्यादा गंदा है तो आप इसको ज़्यादा मात्रा में बनाएं। और यहाँ पर ले लेनी है आपको इस तरीके की छन्नी। कंबल को आपको अच्छे से फैला लेना है। इसके बाद में इसको छन्नी की मदद से बराबर मात्रा में पूरे कंबल पर एक परत जैसी हल्की हल्की लगा देनी है, कुछ इस तरीके से। यहाँ पर मैंने छन्नी का यूज इसलिए किया हुआ है कि छन्नी से पूरे कंबल में अच्छे से सोडा और पाउडर बिछ जाएगा। तो इस तरीके से लगाने के बाद में अगर आपके पास टाइम हो तो इसको आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। अगर कम टाइम है तो 10 से 15 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है और ले लेना है कोई भी पुराना मोज़ा और इस तरीके से आप हाथों में इसको पहन के और इसको अच्छे से इस तरीके से हाथों में पहन के मोजे और हिला देना है। तो जैसे आप हिलाते जाएंगे तो जो भी गंदगी वगैरह कंबल में लगी होगी आप देखेंगे काफ़ी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो कंबल में ऊपर की ओर गंदगी लगी होती है उसको हटा सकते हैं। इसके बाद में आपको ले लेना है यहाँ पर किसी भी बर्तन में पानी और यहाँ मैंने लिया हुआ है क्लीनी प्लस शैम्पू। आप कोई भी शैम्पू ले सकते हैं और लगभग आधा पाउच आपको डाल देना है। लेना है यहाँ पर डिटॉल, आधा ढक्कन ही डिटॉल लिया हुआ है और दोनों चीज़ों को आप इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने कुछ इस तरीके से बना के तैयार कर लिया है। इसके बाद में ले लीजिए आप कोई भी कॉटन का कपड़ा। यहाँ मैंने सफ़ेद रुमाल लिया हुआ है क्योंकि सफ़ेद रुमाल में समझ में आएगा कि कंबल से गंदगी निकलती है या नहीं निकलती है, इसलिए मैंने सफ़ेद रुमाल लिया हुआ है। कुकर का आपको ढक्कन ले लेना है, कुकर को नहीं लेना है। इसके बाद में ढक्कन में इस तरीके से आपको इसको बांध के और तैयार कर लेना है। और कंबल पे आप कुछ इस तरीके से जिस तरफ को रोए हो उसके उल्टा साइड आपको इसको ऐसे चलाते जाना है। तो आप देखेंगे जो भी कंबल में अंदर की ओर गंदगी वगैरह लगी होगी वो इसमें बहुत ही अच्छे से निकल के आ जाएगी। आप देख सकते हैं जैसे हम चलाते जा रहे हैं इसमें गंदगी निकल के आने लगी है। तो ऐसे ही आपको पूरे कंबल पर इसको चला देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको पूरे कंबल पर एक साइड अच्छे से घुमा दिया है और आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा गंदगी भी निकल के आ गई है। तो ऐसे आप भारी भरकम गंदे से गंदे कंबल को इस तरीके से साफ़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं रुमाल कितना ज़्यादा गंदा हो गया है। तो आप समझ सकते हैं इससे कितने आसानी से कंबल को साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद में आप इसको धुल लीजिए और दूसरी तरफ़ भी इसी तरीके से कंबल को साफ़ करने वाले हैं। इसको मैंने साफ़ करके फिर से इसी तरीके से ढक्कन में लगा लिया है और कंबल को पलट लेना है। तो दूसरी तरफ़ भी आपको इसी तरीके से ढक्कन को घुमा देना है हर कोने में, हर जगह, तो जिससे पूरा कंबल हमारा बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगा और जो भी गंदगी वगैरह लगी होगी बहुत ही आसानी से निकल के आ जाएगी। तो ऐसे आप सर्दियों में भारी भरकम कंबल को बिना धुले, बिना सुखाए आसान तरीके से साफ़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कंबल साफ़ हो चुका है, जो गंदगी वगैरह थी वो निकल के आ गई है। तो ऐसे बैड स्मेल भी कंबल की समाप्त हो जाएगी और साथ ही जो गंदगी है वो भी निकल के आ जाएगी। अगर आपको ये टिप्स ज़रा भी यूजफुल लगी हो तो एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।